आय से अधिक मामले को लेकर बिजली विभाग के विद्युत कार्यपालक अभियंता संजीव गुप्ता के कई ठिकानों पर एक साथ विजिलेंस की टीम छापेमारी में जुट चुकी है। बता दें, बिहार साउथ डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के कार्यरत संजीव गुप्ता पर पीसी एक्ट के तहत मामला 19 सितंबर को दर्ज किया गया था। बिजली विभाग के विद्युत कार्यपालक अभियंता वर्तमान में बांका जिले में कार्यरत हैं। विजिलेंस की टीम ने उनके ससुराल भागलपुर, कार्यस्थल बांका, पटना और पैतृक गांव पूर्णिया समेत उनके कई ठिकानों पर एक साथ छापेमारी चालू कर दी है। बता दें कि बिजली विभाग के विद्युत कार्यपालक अभियंता संजीव गुप्ता के कई ठिकानों में लाखों रुपए नगद और सोने चांदी के जेवरात सहित कई जमीन के कागजात भी मिले हैं। ये छापेमारी आज सुबह से ही प्रारंभ हो चुकी है। इसी बाबत पटना से भागलपुर पहुंची निगरानी विभाग की दो सदस्यीय टीम ने संजीव गुप्ता के ससुराल भागलपुर अलीगंज स्थित सेलबाग मोहल्ले में बिजली विभाग के एग्जीक्यूटिव संजीव कुमार के घर में छापेमारी की। बताया जा रहा है कि बिजली विभाग में संजीव कुमार गुप्ता एग्जीक्यूटिव पद पर कार्यरत हैं। निगरानी विभाग की टीम अलीगंज स्थित उनके घर छापेमारी कर रही है। अनुमान यह लगाया जा रहा है कि उनके कई ठिकानों से करोड़ों की चल अचल संपत्ति जब्त की गई है। वहीं इस छापेमारी से बिजली विभाग समेत कई विभागों के अधिकारियों में हड़कंप मच चुका है। बता दें कि बिजली विभाग के कार्यपालक अभियंता बनारसी गुप्ता के पुत्र संजीव गुप्ता का पैतृक गांव पूर्णिया के मरंगा थाना क्षेत्र के बनिया टोला वार्ड नंबर 12 निवासी हैं। समाचार लिखे जाने तक संपत्ति रिकवर की विस्तृत जानकारी अब तक संपत्ति की विस्तृत जानकारी प्राप्त नहीं हो पाई है। खैर, क्या कुछ मिला है इस बारे में भी जानकारी आगे हम आपको जरूर देंगे। फिलहाल आपको बता दें कि भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार कड़ी नीति अपना रही है और इसी नीति के तहत इन भ्रष्ट अधिकारियों के और इन भ्रष्ट लोगों के आवास पर छापेमारी जारी है। जहां कई ठिकानों पर छापेमारी की गई है तो वहीं लाखों और करोड़ों के संपत्ति मिलने की बात भी सामने आ रही है। Bureau report, news PR live, Patna.